गाइस देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, if A is the mother of B and K, ठीक है, ए जो है वो क्या है, मदर है, किसकी किसकी, ए जो है मदर है बी और K दोनों की, लेकिन B और K का जेंडर क्या है वो गिवन नहीं है, तो हम लोग केवल ये अभी डायग्राम इतना ही बनाएंगे, ठीक है। फिर कहता है D is the husband of A, तो ए ऑलरेडी मदर थी, तो D क्या हो गया, हस्बैंड हो गया, तो D husband हो गया ए के, तो B और K दोनों के फादर हो गए, ठीक है, D। आगे कहता है E is the son of D's brother, E जो है वो सन है किसका, D के ब्रदर का, तो D के कोई ब्रदर है, ठीक है, पता नहीं अभी कौन है, लेकिन E जो है उसका सन है, E is the son of D's brother, ठीक है। आगे आपसे पूछ रहा है सन है ना E, तो मेल का साइन दे दो। फिर कहता है what is the relation of A with E, A और E का रिलेशन क्या है वही आपसे पूछ रहा है, ठीक है, A और E का रिलेशन पूछ रहा है कि A क्या लगेगा E का, ठीक है। देखिए फिर तो E के ये फादर हो गए, उसके भाई D हो गए, तो क्या अंकल हो गए, आपके फादर का भाई कौन होता है, अंकल होता है, और अंकल की वाइफ क्या होगी, आंट होगी, तो ए कौन हो जाएंगी, आंट हो जाएगी किसकी, E का, तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा, ठीक है, ओके।